नमस्ते बच्चों, आज हम Hindi विषय का अध्ययन करेंगे। आज हम एक नया अध्याय पढ़ेंगे। पाठ का शीर्षक है कैलाश की सैर। कैलाश की सैर। आओ पढ़े, आओ पढ़े। वापस से शीर्षक पढ़ेंगे, कैलाश की सैर, कैलाश की सैर। आओ पढ़े, आओ पढ़े। कैलाश आज नैनीताल गया। कैलाश यह इस लड़के का नाम है। वह कहाँ गया? नैनीताल। नैनीताल यह जगह का नाम है। वो आज नैनीताल गया। जाते समय उसने सबके पैर छुए। जाते समय उसने सबके पैर छुए। अभी देखो इस चित्र में आपको दिखाई दे रहा है कि वह बड़ों के पैर छू रहा है, उनका आशीर्वाद ले रहा है। आप भी लेते हो ना? उसी तरह कैलाश बड़ों का आशीर्वाद ले रहा है। उसने सुबह सबके जाते समय पैर छुए। सब हैरान थे कि कैलाश जैसा शैतान लड़का इतना भला कैसे बन गया। सब हैरान थे कि कैलाश जैसा शैतान लड़का इतना भला कैसे बन गया, क्योंकि वह हमेशा शैतानी करता था, मस्ती करता था। वह भला कैसे बन गया, मतलब शांत कैसे हो गया, अच्छे से वर्तन कैसे करने लगा, अच्छे से सबसे मिलने कैसे लगा। वह मैना दीदी के साथ गया है। वह मैना दीदी के साथ गया है। वह मैना दीदी के साथ गया है। मैना दीदी का थैला उसी के पास है। मैना दीदी का थैला उसी के पास है। इस चित्र में आप देख सकते हो वह मैना दीदी के साथ गया है और उसके पास मैना दीदी का थैला है। उसके इस बर्ताव से सब हैरान हैं। उसके इस बर्ताव से सब हैरान हैं। उसके इस बर्ताव से सब लोग क्या है, हैरान है। वापस से पढ़ेंगे हम। कैलाश आज नैनीताल गया। कैलाश आज नैनीताल गया। जाते समय उसने सबके पैर छुए। जाते समय उसने सबके पैर छुए। सब हैरान थे कि कैलाश जैसा शैतान लड़का इतना भला कैसे बन गया। सब हैरान थे कि कैलाश जैसा शैतान लड़का इतना भला कैसे बन गया।
वह मैना दीदी के साथ गया है। वह मैना दीदी के साथ गया है। मैना दीदी का थैला उसी के पास है। मैना दीदी का थैला उसी के पास है। उसके इस बर्ताव से सब हैरान है। उसके इस बर्ताव से सब हैरान है। धन्यवाद।